So hello guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो गाइस आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंडसइंड बैंक के Legend Credit Card के बारे में। ये इंडसइंड बैंक का एक प्रीमियम क्रेडिट कार्ड है जो कि अभी आपको लाइफ टाइम फ्री दिया जा रहा है। मतलब अगर अभी आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हो तो ना कोई ज्वाइनिंग फीस देना है, ना ही आपको कोई एनुअल चार्जेस देने हैं कभी भी। एंड बेनिफिट्स तो भैया भर भर के दिए गए हैं because ये एक प्रीमियम क्रेडिट कार्ड है। तो आज के वीडियो में बात करेंगे इसी क्रेडिट कार्ड के बारे में पूरे डिटेल में। तो सबसे पहले अगर हम इस क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट्स की यहाँ पे हम बात करें तो जो सबसे पहला बेनिफिट यहाँ पे आपको मिलेगा वो है आपको इस क्रेडिट कार्ड का माइलस्टोन बेनिफिट। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके एक साल में यहाँ पे अगर आप 6 लाख या उससे ज्यादा अगर आप स्पेंड कर लोगे तो यहाँ पे आपको एज अ माइलस्टोन बेनिफिट दिए जाएंगे 4000 बोनस रिवॉर्ड पॉइंट्स। और आपको इस क्रेडिट कार्ड में जो रिवॉर्ड पॉइंट्स का वैल्यू है वो भी बहुत ही अच्छा है, कितना वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके एक साल में 6 लाख रुपए स्पेंड कर लोगे तो आपको 4000 बोनस रिवॉर्ड पॉइंट्स जो है वो आपको ऐसे ऐसे नॉर्मली आपको मिल जाएगा। अगला बेनिफिट जो आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है BOGO offer, buy one get one free. तो अगर आपको भी मेरी तरह मूवीज देखना पसंद है तो यहाँ पे अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके बुक माई शो से अगर आप मूवी की टिकट बुक कराओगे तो एक मूवी टिकट आप जैसे ही लोगे उसके साथ आपको दूसरा मूवी टिकट आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा। और ये जो टिकट है वो आप एक मंथ में 3 बार ये जो फ्री टिकट्स है वो आप यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे एक चीज कैपिंग इन्होंने लगा रखी है, जो मैक्सिमम आपको टिकट से बेनिफिट मिलेगा ना वो आपको दो सौ रुपए का मिलेगा। मतलब अगर आपकी टिकट जो फर्स्ट टिकट है फॉर एग्जांपल अगर उसका प्राइस दो सौ पचास रुपए है तो आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो दो सौ का ही मिलेगा, पचास रुपए आपको अपने पॉकेट से देने पड़ेंगे। वही मान लो अगर जो टिकट का प्राइस है वो डेढ़ सौ रुपए है या फिर दो ही सौ रुपए है तो ऐसे में आपको कोई भी एक्स्ट्रा अमाउंट नहीं पे करना पड़ेगा। आपको जो टिकट है वो एक के साथ आपको बिल्कुल एक फ्री मिलने वाली है। एंड ये वाला क्रेडिट कार्ड मैं दो हज़ार सत्रह से यूज़ कर रहा हूँ एंड ये जो मूवी टिकट वाला जो बेनिफिट है ना मैं कभी भी मिस नहीं करता। अगर मैं मूवी जा रहा हूँ तो हमेशा मेरे को buy one get one free मिलता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये जो मूवी टिकट्स वाला सेक्शन है ना इसमें ध्यान देने का होता है कि ये फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला होता है। तो अगर आपको मूवी टिकट बुक करानी है ना तो मेक श्योर करो जैसे ही सुबह सुबह ही आप बुक कर लो, because ज़्यादा एक लिमिटेड स्टॉक पे ही ये बाय वन गेट वन देते हैं। तो मूवी टिकट लेनी है अगर आपको जाना है तो पहले से ही आप बुक कर लो ताकि आपको ये बाय वन गेट वन का जो बेनिफिट है वो आपको मिल जाए। साथ ही आपको एडिशनल फिफ्टी का भी ऑफ मिलेगा on selected food and beverages पे भी आपको फिफ्टी परसेंट का फिफ्टी रुपीज़ का जो डिस्काउंट है वो आपको मिलेगा। अगला बेनिफिट जो यहाँ पे आपको मिलेगा ये मेरा पर्सनल फेवरेट है जो कि है डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस का बेनिफिट। तो आपको इस क्रेडिट कार्ड में एक साल में टोटल चार आपको यहाँ पे एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस आपको मिलेंगे। एक क्वार्टर में आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री लाउंज एक्सेस का आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। अगर आपको नहीं पता है कि लाउंज एक्सेस का बेनिफिट क्या है तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं। अगर आप फ्लाइट में ट्रैवल करती हो और अगर आप एयरपोर्ट में लाउंज में विजिट करोगे तो बहुत सारी सर्विसेज आपको कॉम्प्लीमेंट्री दी जाती है। जैसे कि आप वहां पे जाओगे तो आपको कॉम्प्लीमेंट्री फूड आपको सर्व किया जाएगा, जूसेस आप वहां पे ले सकते हो, आपको वहां पे वाईफाई दिया जाएगा, आप वहां पे अब तक फ्लाइट का टाइम हो आप वहां पे रेस्ट कर सकते हो।
और भी बहुत सारी सर्विसेज हैं जो कि आपको कॉम्प्लीमेंट्री दी जाती हैं। एंड नॉर्मली अगर आप कभी भी लाउंज एक्सेस करने जाओगे ना क्रेडिट कार्ड के बिना, तो वहाँ पे जो लाउंज एक्सेस करने का जो चार्ज होता है वो एक हज़ार रुपये से लेके तीन हज़ार रुपये तक का होता है, डिपेंडिंग अपॉन द लॉन्च. लेकिन अगर आपके पास ये वाला क्रेडिट कार्ड है तो आपको एक साल में टोटल चार बार आप ये कॉम्प्लीमेंट्री लाउंज एक्सेस आप कर पाओगे। साथ ही यहाँ पे आपको प्रायोरिटी पास भी आपको दिया जाता है, जिसका यूज करके आप 600 से भी ज्यादा वीआईपी एयरपोर्ट लाउंज में आप एक्सेस कर सकते हो। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड बेनिफिट्स के बारे में। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके वीक डेज में, मतलब कि मंडे से लेके फ्राइडे, अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी यूज करोगे, चाहे आप ऑनलाइन कहीं पर भी यूज़ करो या फिर ऑफलाइन कहीं पर भी यूज़ करो, वीकडेज में अगर क्रेडिट कार्ड का अगर आप यूज़ करोगे कहीं पर भी तो हंड्रेड रुपीज़ आप जब भी स्पेंड करोगे उसके बदले आपको वन रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिलेगा। वही अगर आप वीकेंड्स में यानी कि सैटरडे और संडे को अपने क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी यूज़ करोगे तो हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे जस्ट डबल आपको यहाँ पे रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अगर आप मेडिकल में स्पेंडिंग करते हो, ऑटोमोबाइल में स्पेंडिंग करते हो, टेलीकॉम में अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो, तो इन जगहों में आप कभी भी ट्रांजैक्शन करो, वीकडेज में करो या फिर वीकेंड में करो, हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिलेगा। वही अगर आप फ्यूल ट्रांजैक्शन करते हो, यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो, रेंटल पेमेंट करते हो, एजुकेशन में स्पेंडिंग करते हो, गवर्नमेंट का पेमेंट करते हो या फिर इंश्योरेंस पेमेंट करते हो, तो इन जगहों में आपको स्पेंडिंग करने पे आपको कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन इस क्रेडिट कार्ड को मैं 2017 से यूज़ कर रहा हूं, तो मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त हैक आपको इस क्रेडिट कार्ड का बता सकता हूं कि इस क्रेडिट कार्ड का जो सबसे बेस्ट फीचर मेरे को लगता है ना कि इस क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अगर आप वॉलेट को भी लोड्स करोगे ना तो वहां पर भी आपको जो बेनिफिट है वो आपको बिल्कुल सेम मिलेगा। मतलब वीकडेज में हंड्रेड पे एक और वीकेंड्स में हंड्रेड पे दो। एंड मेरा जो एक्चुअल मेरा यूज़ होता था ना वो वॉलेट लोडिंग में ही यूज़ होता है। तो अगर आप वॉलेट में अगर आप लोड कर लेते हो, चाहे वो अगर आपका किसी भी तरह का वॉलेट हो, और उसके बाद आप उसको पूरा वीक में आप स्पेंडिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड जो सबसे बेस्ट चीज़ है ना इस क्रेडिट कार्ड की कि यहाँ पे जो आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स का जो आपका वैल्यू मिल रहा है ना वो बहुत ज़बरदस्त है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो मैं आपको तुरंत बता दूंगा। अगला जो बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ का बेनिफिट। नॉर्मली आप जब भी क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके फ्यूलिंग कराते हो तो जो भी फ्यूल का अमाउंट होता है ना आपको उस प्लस आपसे फ्यूल सरचार्ज वहां पे एक्स्ट्रा लिया जाता है। लेकिन इस क्रेडिट कार्ड में ये जो आपका वन परसेंट का जो फ्यूल लगने वाला है ना फ्यूल सरचार्ज, वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाता है। नेक्स्ट बेनिफिट जो यहाँ पे आपको मिलेगा वो है लेजेंड कंसीयर्ज सर्विस। एंड ये जो सर्विस है ना ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। मान लो अगर आपको अपने किसी भी आ, किसी भी ट्रिप के लिए असिस्टेंस चाहिए, आपको होटल का बुकिंग कराना है, फ्लाइट का बुकिंग कराना है, स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट में बुकिंग कोई कराना है, किसी को फ्लावर्स भेजना है, कोई एक्सक्लूसिव बुकिंग कराना है, तो अगर आपको किसी भी तरह का अगर आपको बुकिंग या फिर ये सब इसमें कोई भी सर्विस चाहिए तो आपको सिंपली इनके कॉल सेंटर में कॉल करना है और आपका जो बुकिंग है ये आपके बिहाफ पे कर देंगे। नेक्स्ट बेनिफिट जो यहाँ पे आपको मिलेगा वो है गो कॉन्टैक्टलेस का। मतलब यहाँ पे जब क्रेडिट कार्ड दिया जाता है वो कॉन्टैक्टलेस फीचर के साथ आता है। तो अगर आपको क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है तो आपको क्रेडिट कार्ड को सिंपली स्वैपिंग मशीन में टैप करना है और आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। आपको क्रेडिट कार्ड को ना स्वैप करने की जरूरत है, ना आपको हर बार पिन डालने की जरूरत है। तो एक तरह से ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाता है कहीं पर भी अगर आप कोई भी छोटा मोटा पेमेंट करते हो तो। नेक्स्ट बेनिफिट जो यहाँ पे आपको मिलेगा वो है लेजेंड ऑटो असिस्ट का बेनिफिट। एंड ये वाला जो बेनिफिट है ना, मुसीबत के टाइम बहुत ज्यादा यूजफुल हो सकता है। तो मान लो अगर आप हाईवे में कहीं जा रहे हो अपनी कार से और अगर आपकी कार में किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो जाता है, जैसे कि आपका गाड़ी को रोड साइड रिपेयर कराना पड़े या फिर इमरजेंसी फ्यूल आपका खत्म हो गया, आपको फ्यूल चाहिए हो, आपका टायर पंचर हो गया हो, चाबी गुम गया हो, बैटरी में किसी तरह का दिक्कत हो, अगर आपको टो कराना हो, तो मान लो अगर हाईवे में हो और ऐसा खराब हो जाए ना तो भैया बहुत आदमी परेशान हो जाता है। तो आपको क्या करना है, सिंपली बैंक के कॉल सेंटर में कॉल करना है और आपको कहना है कि भैया मेरा ये प्रॉब्लम है, मेरे को हेल्प कर दीजिए। तो इनमें से कोई भी तरह का प्रॉब्लम होगा ना, उससे रिलेटेड ये आपको वहां पे सर्विस प्रोवाइड करवा देंगे। एंड ट्रस्ट मी, मान लो गलती फैमिली के साथ हो, ऐसा किसी भी तरह का दिक्कत आता है ना, खासकर रात के टाइम पे, दिन के टाइम पे भी इनफैक्ट, तो भैया अगर कोई हेल्प कर दे वही बहुत ज्यादा यूजफुल हो जाता है। नेक्स्ट बेनिफिट जो यहाँ पे आपको मिलेगा वो है टोटल प्रोटेक्ट का बेनिफिट। एंड ये यहाँ पे कार्ड के यूजेज को बहुत सिक्योर बना देता है। तो मान लो आपका क्रेडिट कार्ड कभी गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो आपको सिंपली अपने क्रेडिट कार्ड के कॉल सेंटर में कॉल करके अपने कार्ड का जो लॉस है वो आपको रिपोर्ट करा देना है। आपको बताना है मेरा कार्ड गुम हो गया, चोरी हो गया, जो भी है आपको बता देना है। और उसके बाद अब कार्ड से किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजेक्शन होता है तो आपको वहां पे टोटल प्रोटेक्शन आपको वहां पे प्रोवाइड किया जाता है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में कि जो रिवॉर्ड पॉइंट्स आप यहाँ पे अर्न कर रहे हो, अगर आप उसको रिडीम कराना चाहते हो तो वैल्यू आपको कितनी मिलती है। तो अगर आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम कराना चाहते हो तो सबसे पहली चीज आप उसको कैश में रिडीम करा सकते हो, आप इंटर माइल्स में रिडीम करा सकते हो, क्लब विस्तारा में आप उसको रिडीम करा सकते हो, आप प्रोडक्ट्स वगैरह खरीद सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। लेकिन जो मेरा पर्सनल मैं हमेशा यूज करता हूं कि अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को मैं कैश में रिडीम करा लेता हूं, because यहाँ पे बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिलता है। बिकॉज कैश में रिडीम करा लो, उसके बाद जब मर्जी जहां मर्जी वहां खर्चा करो, ऐसा कोई स्ट्रेस नहीं रहता है कि यार प्रोडक्ट जबरदस्ती कुछ लेना है या फिर इंटर माइल्स मतलब फ्लाइट में ट्रैवल नहीं कर रहे हैं लेकिन जबरदस्ती कन्वर्ट करा ले रहे हैं। तो बेस्ट है कि आप कैश में ही रिडीम करा लो, उसके बाद जैसे मन वैसे यूज करो। तो यहाँ पे अगर आप कैश में रिडीम कराना चाहोगे तो एक रिवॉर्ड पॉइंट का जो वैल्यू आपको मिलेगा वो यहाँ पे फिफ्टी पैसा का मिलेगा। हालांकि थोड़े दिन पहले तक, बिकॉज मैंने कहा बहुत टाइम से मैं यूज कर रहा हूँ, तो पहले एक रिवॉर्ड पॉइंट का जो वैल्यू इस क्रेडिट कार्ड में मिलता था वो एक रुपये का मिलता था, लेकिन अब इसको डी वैल्यू कर दिया गया है। तो अभी एक रिवॉर्ड पॉइंट का वैल्यू है जो है वो फिफ्टी पैसा का है मिल रहा है। हालांकि ये जो भी अमाउंट मिल रहा है ना, ये भी बहुत सही मिल रहा है, बिकॉज बहुत कम क्रेडिट कार्ड्स में आपको इतना सही वैल्यू मिलता है।
एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एक life time free credit card है। आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान देना है because दो दो ढाई ढाई हज़ार वाले एनुअल चार्जेस वाले क्रेडिट कार्ड में भी आपको इतने सारे बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं। तो क्रेडिट कार्ड को अगर आप लेना चाहते हो तो मैं अप्लाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, आप लिंक पे क्लिक करके कार्ड को अप्लाई कर सकते हो और अभी करोगे तो लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शंस के बारे में। तो अगर आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को इंटर माइल्स में रिडीम कराना चाहते हो तो हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स का वैल्यू आपको हंड्रेड इंटरमाइल मिलेगा। और वही अगर आप क्लब विस्तारा पॉइंट्स में रिडीम कराना चाहते हो तो यहाँ पर भी हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स का वैल्यू आपको हंड्रेड सीवी आपको मिलेगा। तो अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देखना है कि आपको किसमें ज़्यादा बेनिफिशियल लग रहा है, तो जिसमें ज़्यादा बेनिफिशियल लगे आप उसी में रिडीम करा लो ताकि आपको मैक्सिमम आप उसको यूज़ कर पाओ। अब बात करते हैं इस क्रेडिट मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के दूसरे बेनिफिट्स के बारे में, जो कि है इस क्रेडिट कार्ड का इंश्योरेंस बेनिफिट। तो आपको इस क्रेडिट कार्ड में बहुत सारे इंश्योरेंस बेनिफिट भी मिलेंगे, जैसे कि अगर आपका बैगेज लॉस हो जाता है एयरपोर्ट पे तो उस पर भी आपको इंश्योरेंस मिलेगा। साथ ही आपको यहाँ पे बैगेज अगर डिले होता है तो भी यहाँ पे आपको बेनिफिट आपको मिलेगा। अगर आपकी टिकट गुम हो जाती है तो भी यहाँ पे आपको इंश्योरेंस बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट जो बेनिफिट यहाँ पे आपको मिलेगा कि अगर आपकी फ्लाइट अगर कनेक्टिंग फ्लाइट है और आपका कनेक्शन मिस हो जाता है तो यहाँ पर आपको इंश्योरेंस बेनिफिट मिलेगा। साथ ही आपका एयर एक्सीडेंटल कवरेज भी मिलेगा जो कि 25 लाख रुपए का है। तो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं because amount बड़ा है। तो मान लो अगर आप फ्लाइट से जा रहे हो और अगर आपकी फ्लाइट जो है वो मान लो क्रैश हो जाती है और भगवान न करे आपका डेथ हो जाता है, तो ऐसे में आपको यहाँ पे जो आपके फैमिली का कवरेज मिलेगा वो 25 लाख रुपए तक का मिलेगा। हालांकि मैं नहीं चाहूँगा कि आपको इस क्रेडिट कार्ड के किसी भी इंश्योरेंस बेनिफिट को यूज़ करना पड़े, लेकिन जो बताए गए हैं वो मैंने आपको बता दिए। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, जो कि है इसके हिडन चार्जेस के बारे में। Because जैसे कि मैंने आपको बताया ये क्रेडिट कार्ड आपको बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री तो दिया जा रहा है, मतलब ना कोई ज्वाइनिंग फीस अभी देना है ना ही कोई एनुअल चार्जेस देने हैं। लेकिन इन दोनों चार्जेस के अलावा भी क्रेडिट कार्ड्स में बहुत सारे चार्जेस होते हैं, जैसे कि सबसे पहला हो गया कैश एडवांस चार्ज। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अगर आप एटीएम से अगर आप कैश विड्रॉ कराते हो तो यहाँ पे आप जितने भी अमाउंट का आप कैश विड्रॉ कराओगे ना उसका 2.5% या फिर 500 जो भी यहाँ पे ज़्यादा होगा वो आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। एंड मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि ट्राई करो क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके एटीएम से कैश विड्रॉ मत कराओ, because जो चार्जेस ये है ना बहुत हैवी है। नेक्स्ट जो चार्ज आपको इस क्रेडिट कार्ड में देना पड़ सकता है वो है फॉरेन करेंसी मार्कअप फी। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके किसी भी फॉरेन करेंसी में अगर आप ट्रांजेक्शन करोगे, चाहे फॉरेन जा करके करो या फिर इंडिया में बैठ के ही अगर आप उनके किसी भी वेबसाइट फॉरेन के वेबसाइट में अगर आप ट्रांजेक्शन करते हो तो जितने भी अमाउंट का आप ट्रांजेक्शन करोगे ना उसका 1.8% आपको देना पड़ेगा as foreign currency transaction fees. लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे डेफिनेटली मैं मेंशन करना चाहूँगा कि यहाँ पे जो आपको जो चार्ज देना पड़ रहा है ना ये बहुत ज़्यादा कम है as compare to other credit cards, because maximum credit card में ये जो फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन फीस होता है ना वो साढ़े तीन परसेंट तक का होता है। लेकिन इस वाले क्रेडिट कार्ड में जो फॉरेन करेंसी मार्कअप फी है वो बहुत ज़्यादा कम है, जो कि 1.8% का है।
अगला जो चार्ज आपको क्रेडिट कार्ड में देना पड़ सकता है वो है इसका इंटरेस्ट रेट। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइमली नहीं पे करते हो तो आपको पर मंथ 3.83% का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा और सालाना 46% पर एनम का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा हैवी है। तो हमेशा अपने बिल को टाइमली पे करो ताकि ये जो फालतू का जो चार्ज है वो आपको ना पे करना पड़े। तो फाइनली अब बात करते हैं कि आपको इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहिए या नहीं। तो देखो, नो डाउट आपको इस क्रेडिट कार्ड में बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं। आपको एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट मिल रहा है, मूवी टिकट्स में आपको बेनिफिट मिल रहे हैं, माइलस्टोन अगर आप अचीव कर लोगे तो वहां पे आपको मिलेगा, फॉरेन करेंसी मार्कअप फी बहुत ज़्यादा कम है, साथ ही ये credit card life time free मिल रहा है। मतलब क्रेडिट कार्ड को ले लो, जब यूज़ करना हो करो, अगर नहीं यूज़ भी करना है तो क्या दिक्कत है, कोई चार्जेस तो पे करने नहीं है। तो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हो तो इसका अप्लाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जस्ट आपको लिंक को क्लिक करना है और कुछ पर्सनल डिटेल्स बहुत सिंपल से आपको वहां पे भर देने हैं और आपका कार्ड अप्लाई हो जाएगा। एंड बहुत हाई चांसेस है आपका कार्ड जो है वो अप्रूव भी हो जाएगा। सो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।